इस वीडियो में हम लोग Nomenclature देखने वाले हैं अमाइड फंक्शनल ग्रुप का। अमाइड देखो दिखता कैसे, C double bond O N H two जहाँ पे होगा उसको हम लोग ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। नॉर्मली इसको लिखने के लिए तो हम लोग अगर मेन चेन पे आता है तो इसको हम लोग डायरेक्ट क्या लिखते हैं, अमाइड लिखते हैं, राइट है। ये अमाइड का Nomenclature है। अगर मेन कार्बन चेन पे आता है तो ये क्या हो जाएगा, अमाइड। अगर जॉइनिंग पे आता है तो देखो जॉइनिंग पे इसको हम लोग अलग से नाम लिखते हैं, एक इसका नाम होता है कार्बामॉइल, ठीक है। तो जब भी ये फंक्शनल ग्रुप जॉइनिंग पे दिखेगा तो इसको हम लोग कार्बामॉइल लिखेंगे। थर्ड अगर मैं बात करूं कि सपोज करो इसका कार्बन नहीं काउंट हो रहा है, अगर मान लेते हैं हम लोग कि इसका कार्बन नहीं काउंट होता है तो फिर हम लोग क्या करेंगे, कार्बन नहीं काउंट करने पे हम लोग अमाइड को एक सिंपल सा नया नाम लिखते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सिमिलर है, खाली हमको कार्ब वर्ड यूज़ करना है, बाकी अमाइड तो वैसे ही रहेगा। तो इसको हम लोग कार्बामाइड ऐसे नाम लिखते हैं अगर इसका कार्बन नहीं काउंट होगा तो। तो मेन चेन पे है तो अमाइड, जॉइनिंग पे आएगा तो कार्बामॉइल, और अगर कार्बन नहीं काउंट हो रहा है जैसे कि हमारे पास साइक्लिक स्ट्रक्चर होते हैं तो इसको हम लोग कार्बामाइड करके इस फॉर्मेट में नाम की शुरुआत करेंगे। अब देखो जैसे सपोज करो कि मैं कोई एग्जांपल यहाँ पे लिख दूँ तो इन एग्जाम्पल का हम लोग सिंपल नाम कैसे देंगे। अब पहला जो है अमाइड है, हमको पता है इसका कार्बन भी काउंट हो रहा है, तो इसको हमको सिर्फ क्या लिखना है, अमाइड लिखना है। तो इसका नाम देखो क्या हो जाएगा, प्रोपेन वन अमाइड, ठीक है। प्रोपेन मतलब तीन कार्बन के स्ट्रक्चर में अमाइड फंक्शनल ग्रुप है तो प्रोपेन अमाइड हो जाएगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, ये तो हो गया मेन स्ट्रक्चर में जब ये इन्वॉल्व होता है। अगर नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो सपोज करो जैसे ये है हमारे पास, या डाई वाला कोई फॉर्मेट ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। मतलब दोनों साइड इसके अमाइड ग्रुप है, तो कार्बन को तो काउंट करना ही है, वन टू थ्री, ठीक है। तीन हो गए तो क्या हो गया, ये हो गया सिंपल सा प्रोपेन। देखो वन पे भी अमाइड है और थ्री पे भी अमाइड है, तो इसको क्या लिखेंगे, सिंपल सा डाई अमाइड। अमाइड तो लिख ही रहे हैं, अगर कार्बन काउंट होगा तो सिर्फ हमको अमाइड लिखना है, हमको पता है, तो इसको अमाइड लिख के ऐसे छोड़ देंगे। ये हो गया इसका proper I U P A C name. Next अगर मैं कोई स्ट्रक्चर डिस्कस करूं तो जहां पे जैसे कार्बन नहीं काउंट हो रहा है या अमाइड जॉइनिंग पे आता है तो देखो कैसे लिखेंगे। सपोज करो हम लोग ये स्ट्रक्चर कंसिडर करते हैं। अब हमको पता है कि साइक्लिक स्ट्रक्चर में मैं अमाइड का कार्बन काउंट नहीं कर सकता, हमको पता है ये साइक्लोहेक्सेन का स्ट्रक्चर है, तो ऐसे काउंटिंग कर लेंगे इसकी सिंपल सी। तो ये क्या हो गया, साइक्लोहेक्सेन।
राइट है, ये हो गया साइक्लोहेक्सेन। अब नेक्स्ट वन पे हमारे पास क्या था, अमाइड तो था बट इसका कार्बन नहीं काउंट हो रहा है, तो हमको एक कार्ब वर्ड यूज़ करना पड़ेगा, जिसकी वजह से इसका नाम क्या हो जाएगा, साइक्लोहेक्सेन वन कार्ब अमाइड, या बहुत लोग इसको कार्बामाइड भी प्रोनाउंस करते हैं, तो कोई उसमें दिक्कत नहीं है, आईयूपीएसी का जो भी रूल है उसके अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं। अब नेक्स्ट आगे अगर मैं नेक्स्ट स्ट्रक्चर की बात करूँ कि सपोज करो किसी साइक्लिक में जैसे दो स्ट्रक्चर आ जाते हैं अमाइड के, सी ओ एन एच टू यहाँ पे एक आ गया और दूसरा सी ओ एन एच टू यहाँ पे आ गया, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, नॉर्मली देखो दो स्ट्रक्चर है हमारे पास, हमको पता है पेरेंट चेन किसकी है, साइक्लोपेंटेन की है, तो पहले तो यही लिख देंगे साइक्लोपेंटेन। अब दोनों भी फंक्शनल ग्रुप सेम है तो हम लोग किसी को ज्वाइनिंग वगैरह में कंसिडर नहीं करेंगे। साइक्लोपेंटेन वन पे भी अमाइड है और थ्री पे भी अमाइड है, बट दोनों का कार्बन नहीं काउंट हो रहा है, जिसकी वजह से इसको हम लोग डाई कार्बामाइड लिखेंगे। दो बार आ रहा है तो डाई, और कार्बन नहीं काउंट हो रहा है इसकी वजह से कार्ब, तो cyclohexane cyclopentane one three di carbamide. Next अगर मैं कोई ज्वाइनिंग वाले स्ट्रक्चर की बात करूँ, जैसे हमारे पास किसी स्ट्रक्चर में कोई बड़ा फंक्शनल ग्रुप आ जाए, सपोज करो यहाँ पे मैंने कार्बोक्सिलिक एसिड ड्रॉ कर दिया, हमको पता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड सबसे बड़ा ग्रुप है। अब अगर यहाँ पे नीचे हम लोग बात करें, यहाँ पे सपोज करो मैं अमाइड अटैच कर दूँ तो क्या हो जाएगा, ठीक है। ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर क्या है, ये तो बेंजोइक एसिड है, हमको पता है, तो इसको रहने दो benzoic acid as it is. तो ये हो गया हमारे पास benzoic acid. Next one two और थ्री पे हमारे पास अमाइड है। तो मैंने बोला था कि जब भी अमाइड ज्वाइनिंग पे आएगा तो इसको हम लोग क्या लिखते हैं, कार्बामोइल। तो ये इसका सिंपल सा नाम हो जाएगा थ्री कार्बामोइल बेंजोइक एसिड। अब अगर नेक्स्ट की बात करें तो सपोज करो कि जैसे मैंने कोई एग्जांपल यहाँ पे ऐसे लिख दिया हुआ है, सपोज करते हैं यहाँ पे एक C O N H two group है, यहाँ पे कोई C O methyl amide group attach है और यहाँ पे कोई C O N H two group है। तो हमको पता होना चाहिए कि इनकी काउंटिंग होगी कैसे। देखो अब ये फंक्शनल ग्रुप दो पेरेंट में ले लेंगे, बाकी ये जो साइड में है मिथाइल अमाइड वाला, इसको हम लोग क्या बोल देंगे एज अ ज्वाइनिंग। तो टू पे देखो क्या अटैच है, मिथाइल अटैच है और उस पर अमाइड अमाइड अटैच है। बट अमाइड जब ज्वाइनिंग पे आता है तो इसको हम लोग क्या लिखते हैं, कार्बामोइल। अब पेरेंट चेन क्या है हमारे पास, साइक्लोहेक्सेन प्लस इसमें वन पे और फोर पे, ठीक है, वन पे और फोर पे क्या है हमारे पास, डाई कार्बामाइड, क्योंकि अमाइड का यहाँ पे गलती से टू आ गया, यहाँ पे फोर आना चाहिए। साइक्लोहेक्सेन वन फोर डाई कार्बामाइड, ये इसका फाइनल नेम हो जाएगा और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग अमाइड के स्ट्रक्चर को नाम लिखेंगे आईयूपीएसी के।